भारतीय हिंदू धर्म में गुरुवार को बृहस्पतिवार या गुरुवार के रूप में विशेष महत्व होता है, क्योंकि इस दिन भक्तजन विशेष देवताओं की पूजा करते हैं, जिनसे उन्हें आशीर्वाद और मार्गदर्शन की प्राप्ति होती है। मुख्य रूप से इस दिन दो प्रमुख देवताओं की पूजा की जाती है, भगवान बृहस्पति गुरु और भगवान विष्णु। भगवान बृहस्पति को वैदिक ज्योतिष में गुरु ग्रह के रूप में जाना जाता है। हिंदू पौराणिक कथाओं में वे देवताओं के गुरु एवं ज्ञान के प्रतीक होते हैं, जो विचार शक्ति, बुद्धि, ज्ञान और आध्यात्मिकता का प्रतीक होते हैं। बृहस्पति को दिव्य प्रेरणा और ज्ञान के स्रोत के रूप में माना जाता है और उनका महत्वपूर्ण योगदान व्यक्ति के भाग्य को बनाने में होता है। गुरुवार को भगवान बृहस्पति की पूजा करने का चयन इस पर आधारित है कि प्रत्येक हफ्ते के दिन एक विशेष ग्रह का संबंधित होता है और गुरुवार को बृहस्पति ग्रह का स्वामी होता है। इस दिन पूजा और अनुष्ठान करके भक्तजन भगवान बृहस्पति से ज्ञान, बुद्धि और समझ की वृद्धि की प्रार्थना करते हैं। इससे ज्ञानहीनता को दूर किया जा सकता है और जीवन में बेहतर निर्णय लेने की क्षमता मिल सकती है। गुरुवार को दूसरे महत्वपूर्ण देवता भगवान विष्णु की पूजा भी की जाती है, जो हिंदू धर्म में मुख्य देवताओं में से एक माने जाते हैं। भगवान विष्णु ब्रह्मा, विष्णु और महेश के बाद ब्रह्मांड के संरक्षक और पालने के लिए माने जाते हैं और उनके दिव्य गुण जैसे करुणा, दया और सुरक्षा के लिए उन्हें सम्मानित किया जाता है। कई हिंदू भक्तजन गुरुवार को विशेष दिन मानते हैं, जिसमें वे पूजा, भजन गाने और Vishnu Sahasranamam, विष्णु के हजार नाम का पाठ करके भगवान विष्णु की भक्ति व्यक्त करते हैं। गुरुवार को भगवान बृहस्पति और भगवान विष्णु की पूजा करने की महत्ता व वैदिक ज्योतिष और ग्रहों के प्रभाव से जुड़ी हुई होती है। प्रत्येक दिन के ग्रहों के प्रभाव को ध्यान में रखते हुए गुरुवार को इन देवताओं की पूजा करने से जीवन में एक पॉजिटिव और उत्थानशील ऊर्जा का अनुभव होता है। गुरुवार के दिन विशेष पूजा और अनुष्ठान से जीवन में धार्मिकता, ज्ञान, समृद्धि और सफलता की प्राप्ति होती है। इस दिन भक्तजन अपने आचार धर्म, सदाचार और आदर्शों में सुधार करते हैं और भगवान की कृपा और आशीर्वाद के लिए प्रार्थना करते हैं। गुरुवार की पूजा और व्रत में भक्त धार्मिक ग्रंथों के पाठ, आरती, भजन और संस्कृत मंत्रों का जाप करते हैं, जिससे उन्हें मानसिक शांति और आत्मिक संवेदना का अनुभव होता है।
इस तरह गुरुवार को देवताओं की पूजा करके विशेष ध्यान देने से भक्तजन को न सिर्फ आध्यात्मिकता और धार्मिक उन्नति का अनुभव होता है, बल्कि उन्हें जीवन में सकारात्मक परिवर्तन और समृद्धि की प्राप्ति का भी सामर्थ्य मिलता है। इस विशेष दिन को समर्पित भक्ति और पूजा से भक्तजन को अधिक उत्साह, सहयोग और धैर्य की प्राप्ति होती है, जिससे उन्हें अपने जीवन को सफलतापूर्वक निर्वाह करने में सहायता मिलती है। इस रूप में गुरुवार का महत्व और इस दिन विशेष देवताओं की पूजा करने के लाभ के साथ साथ धार्मिकता, ज्ञान और सफलता की प्राप्ति में भक्तजन की सहायता करने वाली एक प्रमुख धार्मिक और सांस्कृतिक प्रथा विद्वानों और साधकों द्वारा गुरुवार को समर्थ बनाती है। इसलिए गुरुवार के दिन भगवान बृहस्पति और भगवान विष्णु की पूजा करने का महत्व अन्य दिनों की तुलना में अधिक होता है और इस दिन को धार्मिकता और सफलता के नए पथों की प्रारंभिक उपलब्धि के रूप में धार्मिकता के क्षेत्र में महत्वपूर्ण माना जाता है।